सब्सक्राइब कीजी फिनॉमनल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजी और देखें टेक वीडियो सबसे पहले नमस्कार दूस्तों फिनॉमनल गुरुजी यूटीब चैनल पे आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों अगर आप यूज़ करते हैं Samsung Galaxy के M-Series, F-Series, A-Series के स्मार्टफोन और उसमें आप Dynamic Island को इनेबल करना चाते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं आज किस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो आप देख रहे हैं यह जो आपको ब्लैक तरही जो पट्टी दिख रही है यह Dynamic Island है और यह फीचर दोस्तों आप अपने Samsung के स्मार्टफोन में इनेबल कर सकते हैं तो यहाँ पर काफी गुड लोकिंग फीचर है दोस्तों तो कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पर जो है Notification देखने को मिलेगा दोस्तों और Information देखने को मिलेगी एप की कुछ Charging के Animation और Information भी देखने को मिल जाएगी और बाकी App की Information आप देख सकते हैं आपको Animation के साथ App की Information देखने को मिलेगी दोस्तों टॉप पर साथ में आप देख सकते हैं दोस्तों आपको Music की भी Information देखने को मिलेगी Dynamic Island के अंदर इसके लाबाँ आपको Display की Setting मिल जाती है जहाँ पर आप Allow Move, Display Mode, Width, Height वगेरा सेट कर सकते हैं साथ में आपको Long Touch का Option, Swipe Left, Right का भी Option देखने को मिल जाता है तो यह सारे Feature भी दोस्तों आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं Simply आप आएंगे Play Store के अंदर आप यहाँ पर सर्च करेंगे Dynamic Island तो यहाँ पर आपको यह Feature App जो है देखने को मिल जाएगी Simply आप इसे इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं तो अमीद करता हैं दोस्तों यह वडियो आपके लिए काफी helpful रहेगा ऐसे इंट्रेस्टिंग वडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए वडियो को लाइक कर लिए मिलते हैं नेक्स्ट वडियो में तब तक के लिए Hashtag Phenomenal Guru जी